आप देख रहे हैं समाचार एजंसी आफ इंडिया में साइन नियूज यह है न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज का संपूर्ण परिवार भगवान चित्रगुप्त की पत्नी एरावती अर्थात शोभावती माता के पुत्रों का विवर्ण जानिये आप देख सुन और पर रहे हैं समाचार एजंसी आफ इंडिया की साइन नियूज के धर्म प्रभाग में विभिन जानकारियों के संबंध में न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज की पहली पत्नी माता सूर्य दक्षिना अर्थात नंदिनी के बारे में आपने इसके पहले वाले एपीसोड में विस्तार से जाना की उनके कितने पुत्र थे और उनके पुत्र कहां कहां जाकर बसे आज हम आपको बताने जा रहे है न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज की दूसरी पत्नी एरावती माता और उनके पुत्रों के बारे में विस्तार से अगर आप भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज जी की अराधना करते है और अगर आप भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज जी के भक्त है तो कमेंट बाक्स में जै चित्रगुप्त देवा, जै श्री चित्रगुप्त महाराज लिखना न भूलिए माता एरावती अर्थात शोभावती माता के पुत्रों में सबसे पहला नाम आता है चारु जिन्हें माथुर के नाम से भी जाना जाता है वे गुरु मतुरे के शिश्य थे उनका राशी नाम धुरंधर था और उनका विवाह देवी पंकजाक्षी से हुआ वह देवी दुर्गा की आराधना करते थे न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज ने श्री चारु को मतुरा शेत्र में राजिस थापित करने के लिए भेजा था उनके वन्शज मातुर नाम से जाने गाए उन्होंने वेदों में विश्वास नहीं रखने वाले राक्षसों को हराकर मतुरा में राजिस थापित किया इसके पश्चात उन्होंने आर्यावर्थ के अने हिस्सों में भी अपने राजे का विस्तार किया माथूरों ने माथूरा पर राज्य करने वाले सूर्यवंशी राजाओं जैसे इक्षवागू, रगू, दश्रत और भगवान श्री राम के दर्बार में भी कई पद ग्रेहेन किये माथूर तीन वर्गों में विभाजित है, इनमें देहलवी, खचौली एवं गुजरात के कच्छी शामिल है, उनके बीच 84 अल है कुछ अल इस प्रकार है, जिनमें कटारिया, सहरिया, कक्रानिया, दवारिया, दिलवारिया, तावाकले, राजोरिया, नाग, गलगोटिया, सरवारिया, रानोरिया इत्यादी शामिल है इसके बाद दूसरे पुत्र सुचारु जिन्हें गौर भी कहा जाता है, वे गुरु वशिष्ट के शिष्य थे और उनका राशी नाम धर्मदत था वह देवी शाकंबरी की आराधना करते थे न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज जी ने श्री सुचारु को गौर शेत्र में राजिस थापित करने भेजा था श्री सुचारु का विवाह नागराज वासुकी की पुत्री देवी मंधिया से हुआ गौर पांच वर्गों में विभाजित है, इनमे खरे, दुसरे, बंगाली, देहलवी, वदन्यूनी, गौर कायस्थ को 32 अल में बाटा गया है गौर कायस्थों में महाभारत के भगदत और कलिंग के रुद्रदत प्रसिद्ध है न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज के तीसरे पुत्र चित्र जिन्हे चित्राख्य या भटनागर के नाम से भी जाना जाता है वे गुरु भट के शिशे थे उनका विवाह देवी भद्रकालिनी से हुआ था वह देवी जयन्ती की अराधना करते थे न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज जी ने श्री चित्राक्ष को भट देश और मालवा में भट नदी के तटपर राजिस स्थापित करने के लिए भेजा था उन्होंने चित्तोर एवन चित्रकूट की स्थापना की और वहीन बस गए उनके वंशज भटनागर के नाम से जाने गए भटनागर 84 अल में विभाजित है कुछ अल इस प्रकार है दासनिया, भटनिया, कुचानिया, गुजरिया, बहलिवाल, महिवाल, संभालवेद, बरसानिया, कनमोजिया इत्यादी भटनागर उत्तर भारत में कायस्थों के बीच एक आम उपनाम ए इनके चौथे पुत्र मतिभान जिन्हें हस्तीवर्न, सकसेना के नाम से भी जाना जाता है माताशो भावती, इरावती के तेजस्वी पुत्र का विवाह देवी को कलेश से हुआ वे देवी शाकमभरी की पूजा करते थे न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज ने श्री मतिमान को शक इलाके में राजस थापित करने भेजा उनके पुत्र एक महान योध्धा थे और उन्होंने आधुनिक काल के कांधार और यूरेशिया भूखंडों पर अपना राजस थापित किया चुंकी वे शक थे और शक सामराज से थे तथा उनकी मित्रता सेन सामराज से थी तो उनके वंशज शकसेन या सकसेनप कहलाए आधुनिक इरान का एक भाग उनके राजय का हिस्सा था आज वे कन्नोज, पीली भीत, बदायू, फरूखाबाद, इटा, इटावा, मैनपुरी और अलीगर में पाए जाते है ये सकसेना खरे और दूसर में विभाजित है और इस समुदाय में 106 अल है कुछ अल इस प्रकार है जोहरी, हजेला, अधोलिया, रायजादा, कोदेसिया, कानूनगो, बरत्रिया, बिसारिया, प्रधान, कम्थानिया, दर्बारी, रावत, सहरिया, दलेला, सोन्रेक्षा, कमोजिया, अगोचिया, सिंहा, मोरिया, इत्यादी इसमें शामिल है न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज के पाचवे पुत्र हिमवान जिन्हें अंबश्ट के नाम से भी जाना जाता है उनका राशी नाम सरंधर था और उनका विवाह देवी भुजंगाक्षी से हुआ वह देवी अंबा माता की अराधना करते थे गिरनार और काठियवार के अंबा स्थान नामक्षेत्र में बसने के कारण उनका नाम अंबश्ट पड़ा श्री हिमवान की पाँच दिव्य संताने हुई जिन में श्री नागसेन, श्री गयासेन, श्री गयादत, श्री रतनमूल और श्री देवधर शामिल है ये पाचों पुत्र विभिन स्थानों में जाकर बसे और इन स्थानों पर अपने वंश को आगे बढ़ाया इनका विभाजन इस प्रकार हुआ, नागसेन 24 अल में, गयासेन 35 अल में, गयादत 85 अल में, रतनमूल 25 अल में, एवन देवधर 21 अल में है अंता वह पंजाब में जाकर बसे जहां उनकी पराजे सिकंदर के सेनापती और उसके बाद चंद्रगुप्त मौरे के हाथों हुई अंबश्ट कायस्त बिजातिये विवाह की परंपरा का पालन करते हैं और इसके लिए खास घर प्रनाली का उप्योग करते हैं इन घरों के नाम उप्नाम के रूप में भी इस्तेमाल किये जाते हैं ये खास घर जिन से मगध राजे के उन गावों का नाम पता चलता है जहां मौरेकाल में तक्षशिला से विस्थापित होने के उपरांत अंबश्ट आकर बसे थे में से कुछ घरों के नाम है पुरियार आदी न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज के छटवे पुत्र चित्रचारु जिन्हें निगम के नाम से जाना जाता है का राशी नाम सुमन्त था और उनका विवाह अश्कन धमती से हुआ वह देवी दुर्गा की अराधना करते थे न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज जी ने श्री चित्रचारु को महाकोशल और निगम शेत्र जो सर्यू नदी के तरपर स्थित है में राजिस थापित करने के लिए भेजा उनके वनशज वेदों और शास्त्रों की विधियों में पारंगत थे जिससे उनका नाम निगम पड़ा वर्तमान में कानपुर, फतेहपुर, हमीरपुर, बंदा, जलाओं, महोबा में रहते है वे 43 अल में विभाजित है कुछ अल इस प्रकार है कानूनगो, अकबरपुर, अकबराबादी, घतामपुरी, चौधरी, कानूनगो बाधा, कानूनगो जैपुर, मुशी इत्यादी भगवान चित्रगुप्त महाराज के सात्वे पुत्र चित्रचर्ण जिन्हें करन के नाम से भी जाना जाता है का राशी नाम दामोदर था, एवन उनका विवाह देवी कोकल सुता से हुआ वह देवी लक्ष्मी की आराधना करते थे और वैशनव थे महाराज न्याय के देवता धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज जी ने श्री चारून को करन शेत्र जो वर्तमान का करनाटक राजे है में राज स्थापित करने के लिए भेजा था उनके वनशच समय के साथ उत्तरी राज्यों में प्रवासित हुए और आज नेपाल उरीसा एवन बिहार में पाए जाते हैं उनकी बिहार की शाखा दो भागों में विभाजित है इसमें गयावाल करन जो गया में बसे और मैथिल करन जो मिथिला में जाकर बसे इनमें दास, दट, देव, कंट, निधी, मलिक, लाब, चोधरी, रंग आधी पद्वी प्रचलित है मैथिल करन कायस्थों की एक विशेष्टा उनकी पंजी पधती है पंजी वनशावली रिकॉर्ड की एक प्रनाली है करन 360 अल में विभाजित है इस विशाल संख्या का का वह करन परिवार है जिन्होंने कई चरनों में दक्षिन भारत से उत्तर की ओर पलायन किया इस समुदाय का महाभारत के करन से कोई संबंध नहीं है चित्रगुप्त महाराज के आठवे पुत्रचारुन श्री अतिंद्रिये जो कुल श्रेष्ट भी कहलाते है का राशी नाम धर्मराज भगवान चित्रगुप्त महाराज जी ने श्री अतिंद्रिये जितेंद्रिये को कन्योज शेत्र में राज स्थापित करने भेजा था। बंगाल में वे मतुरा, आगरा, फरूखाबाद, इटा, इटावाह और मैनपुरी में पाए जाते हैं। कुछ कुल श्रेष्ट जो की माता नंदिनी के वंश से है, नंदी गाम बंगाल में पाए जाते हैं। हरी ओम। अगर आप भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज जी की अराधना करते हैं और अगर आप भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज जी के भक्त हैं, तो कमेंट बाक्स में जै चित्रगुप्त देवा, जै श्री चित्रगुप्त महाराज लिखना न भूलिए। यहां बताए गए उपाय, लाब, सलाह और कथन आदी सिर्फ मान्यता और जानकारियों पर आधारित है। यहां यह बताना जरूरी है कि किसी भी मान्यता या जानकारी की समाचार Agency of India के द्वारा पुष्टी नहीं की जाती है। यहां दी गई जानकारी में निहित जानकारी विभिन माधियमों, जोतिशियों, पंचांग, प्रवचनों, मान्यताओं, धर्मग्रंथों, दंत कथाओं, किम दंतियों आधी से संग्रहित की गई है। आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो या आलेक को अंतिम सत्य अत्वा दावा ना माने एवन अपने विवेक का उप्योग करे। समाचार Agency of India पूरी तरह से अंधविश्वास के खिलाफ है। किसी भी जानकारी या मानता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशगे से सला अवश्य ले ले। अगर आपको समाचार Agency of India में खबरें आधी पसंदा रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर वा सब्सक्राइब अवश्य करे। हम नई जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जय हिंद! सम्सक्राशब टे Αभएजर आप Penna क्या झापकारण से सक्ष्भा एंपकार अवश्य करें जानकार अभताराा खुची ले? अब्सक्राण से ले ले एम बदू हो एंभतारा गाम एंज बस्क्राणिए exemplo झाल